बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। My name is Atif Afzal और मैं vidhippo.com की जानिब से WordPress का कोर्स स्टार्ट कर रहा हूँ। इंट्रोडक्शन क्लास में मैंने आपको WordPress के बारे में डिटेल से बताया कि WordPress क्या है और हम इसको इसमें कैसे वेबसाइट तैयार कर सकते हैं और हमें क्या फ़ायदा है WordPress को यूज़ करने का। और भी प्लेटफॉर्म काफ़ी हैं, लेकिन हमें फ़ायदा क्या है कि हम WordPress को ही चूज़ कर रहे हैं। खैर, कोर्स आउटलाइन को ओपन करता हूँ और यहाँ पे पहला पहले लेक्चर में मैं आपको इंस्टॉलिंग ऑन LocalHost, WordPress को LocalHost पे यानी कि अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करने का तरीका बताऊंगा। इंस्टॉल करने के इंस्टॉल करने से पहले मैं WordPress के बारे में कुछ मज़ीद आपको थोड़ा सा गाइड कर दूं। WordPress जो है वो आपको दो तरह की फैसिलिटी देता है कि आप वेबसाइट जो है वो WordPress के थ्रू बना सकते हैं। एक ये कि WordPress आपको सब डोमेन की ऑप्शन देता है, जैसा कि www.yourname.wordpress.com। ये your name जो है ये आपका, इसको सब डोमेन हम बोलेंगे, तो ये आपको सब डोमेन बनाने की ऑप्शन देता है और आप एक अपना सिंपल ब्लॉग जो है वो इसमें क्रिएट कर सकते हैं। उसके लिए आपको ओपन करना पड़ेगा www.wordpress.com, ठीक है। और अगर आप सेल्फ होस्टिंग में यानी कि अपनी होस्टिंग में काम करना चाहते हैं और अपनी मर्जी से डोमेन नेम लेकर काम करना चाहते हैं तो आपको www.wordpress.org पर जाना पड़ेगा और वहां से एक स्क्रिप्ट डाउनलोड करके WordPress को अपनी होस्टिंग या कंप्यूटर में इंस्टॉल करना पड़ेगा। उसके लिए जैसे कि यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है www.yourname.com। Your name से मुराद कि आप अपनी मर्जी का कोई सा भी नेम परचेज करके WordPress में, में उसमें इंस्टॉल कर सकते हैं। तो अगर हम wordpress.com को देखें तो यहाँ पे आपके पास योर नेम तो मिलता है, लेकिन उसके साथ जो है wordpress dot wordpress dot com जो है वो लगना ज़रूरी है। इसके बगैर आप वेबसाइट नहीं बना सकते wordpress.com में। और wordpress.com जो है वो फ्री है, आप इसमें फ्री ब्लॉग बना सकते हैं, फ्री वेबसाइट बना सकते हैं, लेकिन wordpress.org जो है इसको भी आप फ्री भी कह सकते हैं।
और लेकिन इसके लिए हमें डॉट कॉम की डोमेन और डॉट कॉम की या डॉट नेट की या डॉट ओ आर जी की या डॉट इन्फो की जो भी आप डोमेन जो है वो परचेज़ करना पड़ती है, या फिर उसके साथ जो है आपको होस्टिंग परचेज़ करना पड़ती है। क्योंकि WordPress डॉट कॉम में आप कोई सी भी चीज़ अपलोड करते हैं तो वो WordPress डॉट कॉम के सर्वर में अपलोड होती है, ठीक है। लेकिन जब सेल्फ होस्टिंग में आ जाती हैं तो सेल्फ होस्टिंग में आपको सारा कुछ जो है वो अपनी एक होस्टिंग परचेज करना पड़ती है या अपना सर्वर लेना पड़ता है, उसके ऊपर आपने सब कुछ इंस्टॉल करना होता है तो वो आपको परचेज करना पड़ता है। इसलिए मैं इसको जो है वो मैं फ्री नहीं कहता। लेकिन इस वक्त मार्केट में बहुत सी ऐसी डोमेन्स आई हैं जिसमें आप फ्री भी हासिल कर सकते हैं उसमें। लेकिन बात वही कि वहाँ वो भी आपको चंद दिनों की ऑफर देती हैं, लेकिन उसके बाद आपको फिर उसको परचेज करना पड़ता है। खैर, उसके बाद आज हम देखेंगे हम WordPress डॉट कॉम जो है इसको, तो इसके ऊपर तो हम काम नहीं करेंगे, हम WordPress डॉट ओ आर जी के ऊपर काम करेंगे क्योंकि हमें प्रोफेशनल वेबसाइट बनाना है, तो इस वजह से मैं सेल्फ होस्टिंग को यूज़ करूंगा। लेकिन उससे पहले एक दफ़ा मैं आपको WordPress डॉट कॉम जो है वो भी एक दफ़ा ओपन करके दिखा देता हूँ कि अगर कोई दोस्त जो है वो फ्री ब्लॉग बनाना चाहता है तो WordPress डॉट कॉम में जाकर वो बना सकता है। सिंपली ओपन करते हैं, यहाँ पे क्रिएट वेबसाइट, आप इसमें अकाउंट क्रिएट करते हैं और अपना ब्लॉग बना सकते हैं। लेकिन अगर कोई बंदा फ्री यूज़ करना चाहता है तो वो हमारी vidhippo.com पर जाए और वहाँ पे ब्लॉगर डॉट कॉम का एक Complete Video Course जो है वो वहाँ पे पड़ा हुआ है, उसको देख के आप फ्री ब्लॉग बना सकते हैं। क्योंकि WordPress डॉट कॉम या ब्लॉगर डॉट कॉम में सब डोमेन दोनों ही ऑफर देते हैं, लेकिन ब्लॉगर में आपके, आपके पास जो है वो WordPress डॉट कॉम से ज़्यादा ऑप्शंस मौजूद हैं। आप इससे बेहतर वेबसाइट जो है या ब्लॉग जो है वो उसमें बना सकते हैं फ्री। खैर, उसके बाद हम चलते हैं अपने ट्यूटोरियल की जानिब। यहाँ पे हमने जो यूज़ करना है, चूँकि हमारा आज का ट्यूटोरियल टॉपिक जो है वो इंस्टॉलिंग ऑन LocalHost, हमें WordPress को LocalHost पे किस तरह इंस्टॉल करना है। सबसे पहले LocalHost क्या होती है वो आपको मैं बता देता हूँ। LocalHost से मुराद ये है कि आप अपने कंप्यूटर में इस WordPress को किस तरह इंस्टॉल करेंगे। चूँकि WordPress जो है वो पीएचपी में बनाई गई है, पीएचपी एक लैंग्वेज है, लेकिन वो सर्वर साइड लैंग्वेज है। आप अपने कंप्यूटर को सर्वर बनाते हैं और वो सर्वर आप जो है वो किस तरह बनाते हैं वो जो आपको ज़रूरी होता है वो आप किस तरह बनाएंगे, उसके लिए भी एक सॉफ्टवेयर दरकार है। उस सॉफ्टवेयर को आप, आप एक्सएम्प बोलते हैं और एक्सएम्प को डाउनलोड जो है वो आपने कहाँ से करना है ये भी फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मार्केट से मिल जाएगा। और या आप वेबसाइट पे जाएं, वेबसाइट का नाम है W W W dot Apache friends dot O R G. इस वेबसाइट को मैं ओपन करके आपको दिखा देता हूँ कि आप इस सॉफ्टवेयर को किस तरह हासिल कर सकते हैं। अगर आप हमारी डीवीडी परचेज कर रहे हैं तो ये सॉफ्टवेयर ऑलरेडी डीवीडीज में मौजूद होगा।
और यहाँ पे डाउनलोड का बटन आता है, आप इस डाउनलोड के बटन के ऊपर क्लिक करके इसको बहुत आसानी के साथ डाउनलोड भी कर सकते हैं। ओके, उसके बाद जो है मैंने चूंकि इसको डाउनलोड करके अपने पीसी में पहले से रखा हुआ है, आपको यहाँ पे बता दूं कि जैसे ही जैसे क्लासेस बनती जाएंगी उसका एक फोल्डर बनता जाएगा। जैसे कि आज पहली क्लास है तो हम मैंने पहला फोल्डर यहाँ पे बनाया। इसमें मैं जो चीज़ आपको बताऊंगा, जो चीज़ मैं इस इस कोर्स में यूज़ करूंगा वो क्लास क्लास के फोल्डर में आपको मिल जाएगा। जैसे कि मैंने WordPress के स्क्रिप्ट को डाउनलोड करना है तो मैंने यहाँ पे WordPress का स्क्रिप्ट रख दिया और एग्जाम को डाउनलोड करके मैंने यहाँ पे रख दिया। ये डीवीडी में आपको साथ मिलेगा, ठीक है जी। और इसके लिए मैं सबसे पहले जो है वो अपने पीसी को सर्वर बनाऊंगा, तो वो हम बनाएंगे XAMPP के साथ। मैं XAMPP को इंस्टॉल करता हूँ। डबल क्लिक किया मैंने XAMPP के आइकॉन्स के ऊपर, यस जी बिल्कुल। यहाँ पे नेक्स्ट, नेक्स्ट, और आप सी में अगर XAMPP को इंस्टॉल कर रहे हैं तो आप सिंपल नेक्स्ट करेंगे, और अगर आप डायरेक्टरी चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ से डायरेक्टरी चेंज कर सकते हैं, फोल्डर चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट, ओके। हमें एरर आ रहा है क्योंकि मैंने इससे पहले भी इसको इंस्टॉल किया था, तो मैं इसको यहाँ पे फोल्डर टू कर देता हूँ और नेक्स्ट कर देता हूँ। अब जो है यहाँ पे इसको अनचेक कर देता हूँ क्योंकि मुझे और मज़ीद नहीं चाहिए इसमें। नेक्स्ट। डियर स्टूडेंट, हमारी XAMPP की इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो गई है और अब जो है मैं यहाँ पे फिनिश इसको करता हूँ, और जैसे ही मैं इसको फिनिश करूँगा तो हमारा XAMPP सॉफ्टवेयर जो है वो ओपन हो जाएगा। और ये देखिए XAMPP सॉफ्टवेयर जो है वो आपके सामने ओपन हो गया। और हमें अपने सर्वर को, पीसी को सर्वर बनाने के लिए दो सॉफ्टवेयर जो हैं उनको स्टार्ट करना पड़ेगा। वो हम किस तरह स्टार्ट करेंगे, यहाँ पे अपाची और MySQL को हमें ओपन करना पड़ेगा। तो इससे पहले मैं गूगल क्रोम को ओपन करता हूँ स्टार्ट करने से पहले, और आपको बताता हूँ कि भी हम LocalHost कैसे ओपन करेंगे और अगर हमारा ये प्रोग्राम स्टार्ट नहीं होगा तो हमें क्या एरर आएगा। तो यहाँ पे ये देखें, गूगल क्रोम में मैं लोकल एच होस्ट, यहाँ पे LocalHost लिखने के बाद जो है मैं एंटर करता हूँ। तो चूँकि इस वक्त हमारा सॉफ्टवेयर जो है वो आ, स्टार्ट नहीं है, हमारा पीसी जो है वो सर्वर नहीं बनना। उसकी वजह उसकी वजह ये है कि हमने अपाची और माई को जो है वो अभी स्टार्ट नहीं किया। तो यहाँ पे एक्शंस में अगर हम देखें तो यहाँ पे ये स्टार्ट के बटन हमें नज़र आ रहे हैं। तो यहाँ पे हम इसको ये देखिए आपके सामने जो है वो एरर आ गया, this page web page is not available. अब अगर हम इसको स्टार्ट के बटन पे क्लिक करते हैं और दोनों को हम स्टार्ट कर देते हैं तो अब हमारा है वो जो है वो बन चुका है। अब हम अपने पीसी में कोई सी भी पीएचपी की फ़ाइल जो है वो ओपन कर सकते हैं। तो वो हम कैसे करेंगे, इसको मैं मिनिमाइज़ करता हूँ। अब जो है मैं LocalHost को ओपन करता हूँ, दोबारा रिफ्रेश करने से मैं इसको ओपन करता हूँ और यहाँ पे अब जो है हमारा एग्ज़ाम का जो मेन पेज है वो हमारे सामने डिस्प्ले हो जाएगा। इसको मैं अलाउ करता हूँ। जी बिल्कुल, ये मेन पेज एग्ज़ाम का हमारे सामने डिस्प्ले हो गया। हम इसको इंग्लिश में यूज़ करना चाहते हैं, सो हम यहाँ पे इंग्लिश पे क्लिक करते हैं और ये मेन पेज जो है वो हमारे सामने डिस्प्ले हो गया। अब हमारा एक्सएम जो है वो प्रॉपर काम कर रहा है और अब हम WordPress को अपने पीसी में इंस्टॉल करना देखते हैं। उसके लिए हम क्या करेंगे, पहले तो हमें WordPress का स्क्रिप्ट चाहिए होगा, वो हम लेके आएंगे www.wordpress.org, जिसका मैंने पहले भी जिक्र किया कि आप .org में जाकर इस स्क्रिप्ट को, WordPress के स्क्रिप्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन इस वक्त जो है अगर आपने डीवीडी वगैरह परचेज़ की है तो उसमें भी आपको ये स्क्रिप्ट मिल जाएगा। इस वक्त करंट वर्जन जो है 4.1.1 है। तो अगर आप इसको यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, इस बटन से भी कर सकते हैं और इस बटन से भी कर सकते हैं। क्योंकि मैंने पहले से डाउनलोड करके रखा है तो मैं ये जो है जब आप इसको डाउनलोड करेंगे तो आपको इस सूरत में ये जिप फॉर्मेट में आपको मिलेगा। तो आप इसको इंस्टॉल करने के लिए हमें करना क्या होगा, हम इसको अनजिप करते हैं, बल्कि जिप के फोल्डर में ही पहले मैं इसको कॉपी करता हूँ और हम उस फोल्डर में जाते हैं जहाँ पे हमने इसको पेस्ट करना है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो हम क्या करेंगे, हम जाएंगे पहले अपने माई कंप्यूटर में सी ड्राइव में हम जाएंगे, चूँकि हमने XAMPP को सी में इंस्टॉल किया है तो हम सी ड्राइव में जाएंगे। सी ड्राइव में हमें यहाँ पे फोल्डर मिलेगा एक्स एम का। ये देखें एक्स एम का, लेकिन मैंने एक्स एम टू के ऊपर इंस्टॉल किया था, आपका एक्स एम में ही जाएंगे। मैं एक्स एम टू को ओपन करता हूँ और यहाँ पे आपको फोल्डर होगा एच टी डॉक्स। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एच टी डॉक्स में जाके हम तमाम अपनी फाइल्स जो हैं पी एच पी की पेस्ट करते हैं वहाँ पे। एच टी डॉक्स के फोल्डर में मैं इस वक्त मौजूद हूँ और यहाँ पे मैं एक न्यू फोल्डर क्रिएट करता हूँ। जो भी आप नाम रखना चाहते हैं, आ, मैं यहाँ पे आ, अपनी वेबसाइट का नाम vidhippo के नाम से एक फोल्डर क्रिएट करता हूँ और इस फोल्डर में एंटर हो जाता हूँ। और जो मैं स्क्रिप्ट जो है WordPress का लेके आया था या आपने WordPress का जो स्क्रिप्ट डाउनलोड किया है उसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। अब जो है ये जिप फॉर्मेट में है, इसको मैं एक्सट्रैक्ट करता हूँ। ओके, और इसको मैं डिलीट कर देता हूँ यहाँ से। अब ये हमारे पास ये एक फोल्डर आ गया। इस फोल्डर में ये तमाम फाइल्स जो हैं, ये पीएचपी की फाइल्स जो हैं यहाँ पे हमारे पास मौजूद हैं। इन तमाम को मैं सिलेक्ट करता हूँ, कट करता हूँ और बैक जाता हूँ और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, क्योंकि हमने फोल्डर पहले से क्रिएट किया। WordPress वाला जो फोल्डर था उसको मैं डिलीट कर देता हूँ। ओके, अब ये हमारे पास ये तमाम जो हैं वो फाइल्स मौजूद हैं और हमने इसको एच टी डॉक्स के फोल्डर में एक न्यू फोल्डर बनाया vidhippo के नाम से, उसमें हमने इसको पेस्ट कर दिया। ओके, अब मैं गूगल क्रोम को ओपन करता हूं और यहाँ पे LocalHost फॉरवर्ड स्लैश, ठीक है, और उसके बाद जो है मैं इसमें सिंपल जो मैंने फोल्डर का नाम रखा था vidhippo, उसको ओपन करता हूँ। तो अब ये मरहला स्टार्ट हो गया हमारा WordPress को इंस्टॉल करने का अपने LocalHost में। तो जैसे ही मैंने स्क्रिप्ट पेस्ट किया, पेस्ट करने के बाद हम vidhippo के फोल्डर में वापस आते हैं, उसको ओपन करते हैं। तो यहाँ पे हमें बताया जा रहा है कि भाई आप अपना एक database name, database user name, database password और डाटाबेस होस्ट जो है वो जो है वो एक सिलेक्ट करें, बनाएं और उसमें सबमिट करें। ओके, नो प्रॉब्लम, हम इसको लेट्स गो के ऊपर क्लिक करते हैं और यहाँ पे हमने जो भी डाटाबेस नेम बनाएंगे वो यहाँ पे हम पेस्ट करेंगे। तो डाटाबेस नेम वगैरह बनाने के लिए मैं दोबारा LocalHost को ओपन करता हूँ और डाटाबेस आपको बनाने का तरीका बताता हूँ LocalHost में।
ओके, यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे टूल्स में P H P my admin आपको नजर आ रहा है। P H P my admin के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ और P H P my admin में मैं जाकर जो है डाटाबेस नेम बनाऊंगा और यहाँ पे जो है वो हम डाटाबेस के ऊपर क्लिक करते हैं और यहाँ पे क्रिएट डाटाबेस, यहाँ पे कोई सा भी आप नाम रख सकते हैं डाटाबेस का। मैं यहाँ पे मिसाल के तौर पर हेलो के नाम से रख देता हूँ और इसको मैं क्रिएट कर देता हूँ। ठीक हो गया जी। अब जो है हमारा डाटाबेस जो है वो क्रिएट हो चुका है। तो अब हमें जो है LocalHost में हमारा यूज़र नेम जो होता है वो डिफ़ॉल्ट होता है रूट के नाम से, R double O T root, और पासवर्ड जो है वो हमने नहीं यूज़ किया होता, तो हमें सिर्फ यहाँ पे सिर्फ एक डाटाबेस ही बनाना पड़ेगा, बाकी जो है वो हम खुद से वहाँ पे लिख देंगे। लेकिन जब हम सर्वर में काम करते हैं, किसी भी होस्टिंग सर्वर में लाइक सी पैनल में, तो वहाँ पे हमें ये सारी चीज़ें बनानी पड़ती हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियोस में उसके बारे में भी हम एक कंप्लीट वीडियो बताएंगे। ओके, हम वापस आते हैं अपने वेबसाइट पे। यहाँ पे हमारा डाटाबेस नेम जो है वो हमने बनाया हेलो के नाम से। ठीक है जी। यूज़र नेम जो कि डिफ़ॉल्ट होता है उसका हम रूट लिखते हैं, ये डिफ़ॉल्ट होता है। पासवर्ड हमने कोई नहीं दिया, हम इसको ब्लैंक छोड़ देते हैं। और डाटाबेस होस्ट, चूंकि हम LocalHost पे काम कर रहे हैं तो हम इसको LocalHost ही रहने देंगे। अगर हम किसी होस्टिंग में काम कर रहे होते तो यहाँ पे हम उसका होस्ट नेम लिखते, जो भी हमें कंपनी प्रोवाइड करती है, वेब होस्टिंग जो हमें प्रोवाइड करेंगी कंपनीज, वो हम यहाँ पे लिखेंगे। वो हम नेक्स्ट वीडियोस में देखेंगे जब हम सी पैनल के ऊपर काम करेंगे। तो इसको हम सबमिट कर देते हैं। ये आपके सामने जो है वो हमने बिल्कुल यहाँ पे जो है वो अपना डाटाबेस जो है वो उसमें सबमिट कर दिया। और अब हम रन दिस इंस्टॉल के ऊपर क्लिक कर देते हैं। तो जो यहाँ से हमें सबसे पहले जो है साइट का टाइटल नेम देना पड़ेगा। जो भी आप वेबसाइट बना रहे हैं उसका टाइटल नेम देंगे। मैं यहाँ पे देता हूँ लर्न विद एंड अर्न, कोई सा भी आप नाम दे सकते हैं। यहाँ पे मैं ये भी कह सकता हूँ vidhippo.com, और टाइटल नेम जो है वो अपना बनाएंगे। और उसके बाद जो है यूज़र नेम, आप एडमिन का यूज़र नेम जो है वो बनाना चाहेंगे वो आप यहाँ पे कोई सा भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पे सिंपल एडमिन बना रहा हूँ, लेकिन आप कोशिश कीजिएगा कि एडमिन का जो यूज़र नेम है वो अच्छा यूज़र नेम दिया करें, तो थोड़ा सा मुश्किल यूज़र नेम दिया जाए दिया करें ताकि हैकर से बचा जा सके। उसके बाद जो है वो आप पासवर्ड जो है वो पासवर्ड जनरेट करें, कोई सा भी आप जो पासवर्ड जनरेट करें। पासवर्ड में भी आप कोशिश करें कि मुश्किल पासवर्ड यूज़ किया करें, ना कि इजी सिंपल वन टू थ्री या A B C one two three इस तरह के पासवर्ड यूज़ ना किया करें, जिसमें आप यूज़ किया करें एट या डॉलर का साइन या फ़ीसद का साइन, कोई भी साइन और अल्फ़ाबेटिकल और न्यूमेरिकल दोनों उनको यूज़ किया करें करेक्टर्स को। तो मैं यहाँ पे सिंपल फ़िलहाल तो मैं यहाँ पे सिंपल पासवर्ड दे रहा हूँ। ओके, उसके बाद जो है मैंने एक सिंपल पासवर्ड यहाँ पे दिया और उसके बाद आप अपना ईमेल एड्रेस देंगे, जो भी एडमिन का ईमेल एड्रेस होगा वो आप यहाँ पे देंगे। मैं यहाँ पे सिंपल एक बेसिक ऐसे ही ईमेल एड्रेस यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन आप बिल्कुल वैलिड ईमेल एड्रेस यहाँ पे देंगे। ठीक है जी, allow search engine to index this site, यहाँ पे चेक मार्क ही रहने दें। बिल्कुल आप अपनी वेबसाइट को इंडेक्स करना चाहते हैं गूगल के सर्च इंजन में तो यहाँ पे चेक रहने दें। उसके बाद इंस्टॉल WordPress, ठीक है जी, इसके ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। बहुत ही सिंपल है, इतना मुश्किल नहीं है WordPress को इंस्टॉल करना। एक दफ़ा इंस्टॉल करना होता है, उसके बाद जो है वो आपने इसकी डिज़ाइनिंग के हवाले से काम करना होता है। तो बहुत अच्छी चीज़ है, इतना मुश्किल नहीं है, आपको लैंग्वेजेस वगैरह यूज़ नहीं करनी पड़ती। तो ये एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है वेबसाइट तैयार करने के लिए। ओके, तो बिल्कुल जी हमारा जो है WordPress जो है वो बिल्कुल इंस्टॉल हो चुका है। अब जो है वो हम ये तमाम टेक्स्ट को ख़त्म करते हैं और मेन पेज पर आते हैं LocalHost स्लैश vidhippo के ऊपर। यहाँ पे हमने एक WordPress इंस्टॉल किया है, तो ये इसको हम देख सकते हैं। ये आपके सामने WordPress जो है वो सिंपल की डिफ़ॉल्ट थीम जो है वो आपके सामने डिस्प्ले होगी। तो ये हमारा WordPress इंस्टॉल हो गया। अगर हम एडमिन पैनल में जाना चाहते हैं तो उसके लिए हमें क्या करना होता है, उसके लिए हमें डब्ल्यू पी डैश एडमिन और इसको हम एंटर करते हैं। डब्ल्यू पी डैश एडमिन को हम एंटर करते हैं तो यहाँ पे हमें यूज़र नेम और पासवर्ड जो है वो दरकार होता है। आप यूज़र नेम और पासवर्ड जो है वो कोई सा भी यहाँ पे जो आपने उस वक्त बनाया होता है वो आप यहाँ पे देते हैं। मिसाल के तौर पर मैं यहाँ पे देता हूँ और मैं यहाँ पे पासवर्ड देता हूँ जो मैंने वहाँ पे उस वक्त लगाया था और लॉगिन कर देता हूँ। तो आपका जो है WordPress जो है वो बिल्कुल परफेक्ट जो है वो आपके सामने इंस्टॉल हो चुका है। और इसको हम दोबारा से ओपन करता हूँ मैं, इसकी डिफ़ॉल्ट थीम है। बाकी इन तमाम चीज़ों के बारे में मज़ीद आपके सामने जो है नेक्स्ट क्लासेस में आपको बताया जाएगा। उम्मीद है कि भी आपको सारी डिटेल जो है मैंने जो बताई है वो आपको समझ आ गई होगी। कोई भी क्वेश्चन हो तो आप हमारी वेबसाइट से जो है वो रब्ता कर सकते हैं, मेरे नंबर पर रब्ता कर सकते हैं और अपनी दुआओं में मुझे याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।